दोस्तों नमस्कार, मैं हूं मनी पांडे और आप देख रहे हैं Bestan Banks. दोस्तों अगर आपको ऑनलाइन शॉपिंग करना बेहद पसंद है तो अमेज़न उसमें टॉप माना जाता है। कभी-कभार ऐसा भी आपके साथ होता होगा कि आपके पॉकेट में एक भी रुपए नहीं होते होंगे और आपको सामान खरीदना मजबूरी हो जाता होगा। ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, आप प्रोडक्ट को कैसे खरीद सकते हैं, don't worry, मैं आपको बताता हूं। अमेज़न ऑफर करता है आपको Amazon Pay Later की सर्विस। आप Amazon Pay Later का इस्तेमाल करके उसे एक्टिवेट करके आप शॉपिंग कर सकते हैं और बाद में अगले महीने यानी एक महीने के अंदर उसके पेमेंट को कर सकते हैं अमेज़न को वापस। दोस्तों अभी Amazon Pay Later सर्विस कैसे एक्टिवेट किया जाता है और इसका पूरा इस्तेमाल क्या है, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। सबसे पहले मैं आपको Amazon Pay Later के बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे देता हूं, उसके बाद बताऊंगा कि कैसे आपको Amazon Pay Later को एक्टिवेट करना है। दोस्तों Amazon Pay Later जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि बाय now पे लेटर की सर्विस है। आप अभी अमेजन से सामान को खरीद सकते हैं और अगले महीने तक उसे आप लौटा सकते हैं, जिसमें आपको किसी भी तरीके का इंटरेस्ट रेट नहीं देना पड़ेगा अमेजन को। अगर आप पेमेंट में लेट करते हैं तो आपको थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्ट रेट देना पड़ेगा। यहाँ पर आपको एक लाख रुपए तक की लिमिट देखने को मिल जाती है, यानी मैक्सिमम आपको एक लाख रुपए तक का लिमिट दे दिया जाएगा। डिपेंड करता है आपके सिबिल स्कोर पे या फिर आपने कितना अमेजन से शॉपिंग किया है। साथ ही Amazon Pay Later के माध्यम से आप ना ही सिर्फ अमेजन, इसके अलावा भी ढेरों सारे एप्लीकेशंस पे पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि स्विगी और भी ढेरों सारी कंपनीज हैं जहां पर आप पेमेंट कर सकते हैं और उसको बाय now पे लेटर के माध्यम से अगले महीने उसके पेमेंट को लौटा सकते हैं। अब चलिए देखते हैं किस तरीके से आपको Amazon Pay Later को एक्टिवेट करना है। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस आपसे ना छूट पाएं।
दोस्तों Amazon Pay Later को एक्टिवेट करने के लिए सबसे पहले आपको अमेजन एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है, फिर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अमेजन एप्लीकेशन का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने अमेजन पे अकाउंट नहीं बनाया है तो आप अकाउंट बना लीजिएगा। फिर यहाँ पर आपको अमेजन एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको एक सर्च का आइकन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बेसिकली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है पे लेटर। दोस्तों जैसे ही आप पे लेटर करके सर्च कीजिएगा, यहाँ पर जो है आपके सामने एक ऊपर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि मैं आपको दिखा पा रहा हूँ Amazon Pay Later का। तो यहाँ पर आपको Amazon Pay Later पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप Amazon Pay Later पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखा दिया जाएगा कि आप इसके लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं है। दोस्तों अगर आपने अमेजन पे में अपना बैंक अकाउंट या फिर आप अमेजन पे का इस्तेमाल करते होंगे तो यहाँ पर आपको दिखा दिया जाएगा कि आप एलिजिबल है या फिर नहीं है। फिर भी यहाँ पर आपको नीचे एक चेक योर एलिजिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चेक योर एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। दोस्तों जैसे ही आप चेक योर एलिजिबिलिटी पे क्लिक कीजिएगा, इनका पे लेटर का जो क्रेडिट स्कोर चेक करने वाला फॉर्म होगा वो खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपका कंप्लीट नाम, mobile number, email address automatic आपके अमेजन पे से डिटेक्ट कर लिया जाएगा। अगर यहाँ पर आपका डिटेल्स ऑटोमेटिक डिटेक्ट नहीं हो पाता है तो फिर यहाँ पर अपने नाम का पहला जो वर्ड है आप यहाँ पर फर्स्ट नेम भरेंगे, यहाँ पर अपने नाम का लास्ट वर्ड यानी लास्ट नेम भरेंगे।
फिर यहाँ पर मोबाइल नंबर भरेंगे, यहाँ पर अपना ईमेल आईडी भरेंगे और उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का नंबर भरने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस वाले बॉक्स में आप अपना कंप्लीट पैन कार्ड का नंबर भरेंगे। पैन कार्ड के नंबर को भरने के बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना होगा। उसके लिए आपको सबसे पहले डेट पे क्लिक करके आपको सेलेक्ट करना है कि कौन से डेट पे आपका जन्म हुआ है। फिर यहाँ पर आपको मंथ पे क्लिक करके सेलेक्ट करना है कि कौन से मंथ में आपका जन्म हुआ है और फिर यहाँ पर आपको लास्ट में ईयर पे क्लिक करके आपको सेलेक्ट करना है कि कौन से ईयर में यानी कौन से साल में आपका जन्म हुआ है। तो यहाँ पर अपने जन्म तिथि को सेलेक्ट कीजिएगा। फिर नीचे यहाँ पर आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा, इस बॉक्स पे आपको चेक करना होगा। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा। दोस्तों अब जैसे ही आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे, अब नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीके से खुल करके आ जाएगा, जहां पर आपको एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर देना होगा, यानी कोई दूसरा मोबाइल नंबर आपको यहां पर भरना होगा। तो जो भी कोई अदर मोबाइल नंबर आपके पास में है वो वाला मोबाइल नंबर आप यहाँ पर भर दीजिएगा। मोबाइल नंबर भरने के बाद नीचे आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पर आपने जो अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर दिया है वहाँ पर अगर आप कोई ऐसा मोबाइल नंबर देते हैं जिस पर पहले से लोन चल रहा है या फिर लोन जिस पर आपने पहले से लिया हुआ था और चुका दिया है, तो आपके लिए बहुत बेस्ट होगा। डेफिनेटली उस नंबर से आपको क्रेडिट लाइन यानी Amazon Pay Later की सर्विस यहाँ पर एक्टिवेट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको वही मोबाइल नंबर देना है, अगर है तो, नहीं है तो कोई और भी दे सकते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट पेज आपके सामने कुछ इस तरीके का खुल के आएगा, जहाँ पर आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बोला जाएगा। उसके लिए यहाँ पर आपको एक कंटिन्यू का बटन दिखेगा, आपको कंटिन्यू वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करना है। अब आपके सामने कुछ सवाल आ जाएंगे जिन सवालों का आपको जवाब देना होगा। तो चलिए फटाफट से हम आपको बताते हैं क्या क्या यहाँ पर आपको सवाल पूछे गए हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है हाउसिंग लोन के बारे में। यहाँ पर पिछले 12 महीनों के अंदर अगर आपने किसी भी कंपनी के साथ हाउसिंग लोन लिया है तो यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से किसी कंपनी के साथ आपने हाउसिंग लोन लिया है या फिर नहीं। अगर आपने इनमें से किसी भी कंपनी के साथ हाउसिंग लोन नहीं लिया है या फिर हाउसिंग लोन लिया ही नहीं है तो यहाँ पर आपको नोन ऑफ अबव सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है दूसरे वाले क्वेश्चन में कि इनमें से कौन सा आपके वोटर आईडी का लास्ट पाँच नंबर है, यानी आपके पास जो भी वोटर आईडी कार्ड अवेलेबल है उसके लास्ट का पाँच नंबर इनमें से कौन सा है। अगर कोई भी नहीं है तो यहाँ पर नीचे आपको नोन ऑफ अबव का ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा, आपको नोन ऑफ अबव भी सेलेक्ट कर लेना है। अगर इनमें से कोई है तो आप इनमें से कोई भी नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपके वोटर आईडी का लास्ट फाइव डिजिट जो है इनमें से कोई मैच करता है तो। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है क्रेडिट कार्ड के बारे में। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपको किस कंपनी ने इनमें से क्रेडिट कार्ड यानी कौन से फाइनेंशियल सर कंपनी ने यहाँ पर इनमें से आपको क्रेडिट कार्ड या फिर लोन अकाउंट दिया है। तो अगर आपको इनमें से किसी कंपनी ने दिया है लोन अकाउंट या फिर क्रेडिट कार्ड तो आपको सेलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो आप यहाँ पर नोन ऑफ अबव सेलेक्ट करेंगे।
फिर यहाँ पर आपको नीचे आना है तो चौथे क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि अगर आपको किसी कंपनी ने नए में क्रेडिट कार्ड यानी एक नया क्रेडिट कार्ड इशू किया है तो वो कौन सा कंपनी है। अगर इनमें से कोई मैचिंग कंपनी है यहाँ पर इन ऑप्शन, ऑप्शंस में से, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी कंपनी ने आपको इनमें से, अ, क्रेडिट कार्ड ऑफर किया है। अगर नहीं तो यहाँ पर आपको नोन ऑफ एबव का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर आपको किसी भी कंपनी ने नया क्रेडिट कार्ड नहीं दिया है तो आप नोन ऑफ एबव को सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पर आपको पांचवा क्वेश्चन देखने को मिल जाता है जहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आज तक आपने सुंदरम फाइनेंस से लोन लिया है या फिर नहीं लिया है। अगर लिया है सुंदरम फाइनेंस से लोन तो फिर हाईएस्ट कितना लोन आपने लिया है। अगर आपने यहाँ पर हाईएस्ट लोन जितना भी लिया है, अगर इनमें से कोई एक है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर अगर आपने सा-, अ, सुंदरम फाइनेंस से कोई भी लोन नहीं लिया है तो आप यहाँ पर I don't have an account with Sundaram finance का ऑप्शन यहाँ पर सबसे लास्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। दोस्तों इतने सारे क्वेश्चंस के आंसर देने के बाद यहाँ पर आपको वेरीफाई का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप वेरीफाई वाले बटन पर क्लिक करेंगे। थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा जब तक कि ये पेज वेरीफाई हो जाता है। दोस्तों अब नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीके से खुल के आएगा जहाँ पर हमारा नाम हमें यहाँ पर दिखाया जाएगा और यहाँ पर हमारा क्रेडिट स्कोर दिखाया जाएगा। फिलहाल यहाँ पर हमारे पास कोई भी क्रेडिट स्कोर नहीं है, यानी हमारा सिविल स्कोर जीरो है, इसीलिए यहाँ पर हमें कोई भी क्रेडिट स्कोर नहीं दिखाया जा रहा है। और यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि thank you for your interest in Amazon Pay Later, currently you are not eligible, we are working towards. यहाँ पर हमें बताया गया है कि हम अभी Amazon Pay Later के लिए एलिजिबल नहीं हैं, यानी हमारा सिविल स्कोर जीरो है, जिस कारण से हम Amazon Pay Later को एक्टिवेट नहीं कर सकते हैं। अगर आप Amazon Pay Later के लिए एलिजिबल होइएगा या फिर अगर आपका सिविल स्कोर ठीक होगा तो आपका सिविल स्कोर यहाँ पर दिखाया जाएगा और आगे का प्रोसेस आपके सामने खुल के आ जाएगा Amazon Pay Later को एक्टिवेट करने के लिए। दोस्तों नेक्स्ट वाले पेज में आपको अपने आधार कार्ड का नंबर भरना होगा। उसके बाद जैसे ही आप नेक्स्ट कीजिएगा फिर आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी जाएगा, आपको वो ओटीपी वहाँ पर डालना होगा। फिर नेक्स्ट कीजिएगा तो आपका केवाईसी भी कंप्लीट हो जाएगा, यानी आपका केवाईसी वेरिफिकेशन भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपका जो भी लिमिट आपको मिलेगा Amazon Pay Later का वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले पे देखने को मिल जाएगा और आप उसके बाद Amazon Pay Later को एक्टिवेट कर सकते हैं और आप जो है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप Amazon Pay Later को एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल होइएगा तो यहाँ पर जैसे ही आपने Amazon Pay Later सर्च करके इस पेज को ओपन किया, यहाँ पर ही आपको अप्लाई नाउ का ऑप्शन दिखा दिया जाएगा। तो यहाँ पर हम फिलहाल एलिजिबल नहीं थे, जिस कारण से हमें अप्लाई नाउ का ऑप्शन नहीं दिखाया गया है। तो मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है, कोई भी एक्स्ट्रा डिटेल्स आपको भरने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा बहुत ही ईजी प्रोसेस है, अगर आप एलिजिबल होइएगा फिर भी तो आपको इसी तरीके से आपको Amazon Pay Later को एक्टिवेट कर लेना है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, इस पर comment कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।